आज मैं आपके लिए स्टाल कंपनी का एक फ्राइपन का अन्बॉक्सिंग कर रही हूं यह अल्रेडी मैंने खोल लिया था बड़े अच्छी पैकिंग में था यह देखिए मैंने इसका धक्कन लिया है हाथ में और यह बहुत देखिए मिरर फिनिश है इसकी तो बहुत ही प् बहुत ही अच्छा मजबूत यह हैंगिल के साथ अच्छे से स्कुरू देखिए लगे वे हैं कहीं भी ऐसे सबजी बगरा लगने की वो नहीं है अंदर सी मैट फिनिश है ढकन भी और फ्राइपन भी मैंने कूकर भी आपको इस कंपनी का दिखाया एक्शुली मैं एक अच् मैट फिनिश है अंदर से हैंडल्स वगरा के स्कुरू बहुत मजबूत हैं जल्दी से लूज होने वाला नहीं है यह देखिए हर एक पर कंपनी का नाम लिखाया है स्टाल कंपनी और यह पीछे भी आप देख सकते हैं यह 26 cm है देखिए यह जो इसका साइज है जब भी हो जाती है इसमें और बहुत बढ़िया मुझे तो बहुत अच्छा लगा आप चाहें तो इसको परचेज कर सकते हैं अगर आप एक अच्छा सा फ्राइपन ढून रहे हैं तो आपके लिए यह बेस्ट ऑप्शन है और कॉस्ट भी इसकी उन्होंने हमें लेस की है लोकल मार बेल्स हैं स्टाल ये कंपनी है अच्छे कंपनी है बरतन के मामले में और ये देखिए आप इसके साथ ये वारण्टी कार्ड है वारण्टी गरांटी है इनकी तरफ से बहुत सुंदर ये मुझे लगा देखे बिलकुल अच्छे से फिट हो गा है इसका धकन इसमें आप सूखी सबजी कम तेल में बना सकते हैं और जब मैं सबजियां मनाऊंगी तो मैं इसको रिव्यू दूँगी आपको और मैं एक दो इसका बरतन यूज कर चुकी हूँ बहुत बढ़ी आए तो अगर आप एक अच्छी कमपनी का फ्राइपन देखना चाते हैं गो फर इट थोड़े से कॉसली हैं जो बरतन बॉटम हेवी है जिनकी और अच्छी स्टील से बने हैं बट आप एक एक करके अपनी किचिन में यह एड़ कर सकते हैं तो थैंक्यू सो मच फर वाचिंग आई होप आपको मेरे यह अन्बॉक्सिंग पसंद आया होगा थैंक्यू सो मच थैंक्यू